हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप होंगे खैरियत से। क्या आपके भी अकाउंट पे इस तरह का account warning का ऑप्शन आ रहा है या आपके tiktok पे अभी वॉयलेशनें काफ़ी आ रही हैं लेकिन आपके account warning अभी तक नहीं आई? तो ये वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि आपके ये बाद में भी काम आने वाली वीडियो है। अगर आपके अकाउंट पे account warning आ चुकी है तो आपने इसको किस तरह ठीक करना वो भी इसकी इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये account warning आती किस तरह है और आपने इससे बचना किस तरह है। आपको पता है कि YouTube का एल्गोरिदम ये है कि अगर आपकी पिछले तीन महीने में तीन आपकी कम्युनिटी गाइडलाइन आती है तो आपका अकाउंट टर्मिनेट कर दिया जाता है, यानी कि आपका YouTube का अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाता है। उसी तरह अब tiktok पे भी यही सीन है, अगर आपके पिछले तीन महीने में तीन वॉयलेशनें आई हैं तो आपके अकाउंट पे account warning आ जाएगी। अगर आपकी चौथी वॉयलेशन आई तो आपका अकाउंट भी टर्मिनेट हो सकता है, यानी कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। और आपको एक बात बता दूं, आपकी पोस्ट भी ज़रूर ब्लॉक हुई होगी। अगर आपके पास account warning आ रहा है तो इसका मतलब है पहले एक दो दफ़ा आपकी पोस्ट ब्लॉक हो चुकी है। तो इससे बचने के लिए बेहतर यही है कि भाई अपनी वॉयलेशन वगैरह ना करें, कोई भी वॉयलेशन ना करें। इससे आपके अकाउंट के काफ़ी सारे फीचर्स भी बंद हो जाते हैं। मैं आपको बताता हूँ, आपकी वीडियो फॉर you पे नहीं जाती, आपके कमेंट्स भी ऑफ हो जाते हैं और भी काफ़ी इशू हो जाते हैं। तो इस टॉपिक पे तो मैं बात नहीं कर रहा, तो मैं आपको ये बताता हूँ कि अब आपने इसको ठीक किस तरह करना है। इसके लिए सबसे पहले भाई आपने अपने अकाउंट, tiktok के अकाउंट में मैं जाता हूँ, मैं अपनी दूसरी आईडी से आपको बना के दिखाता हूँ। मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दी। उसके बाद आप देखें, सबसे पहले आपने अपने प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद आपने इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। मैंने इसका एक स्क्रीनशॉट ले लिया। उसके बाद आपने नीचे आ रहा है इनबॉक्स, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद ऑल एक्टिविटी में क्लिक करना है। ऑल एक्टिविटी में क्लिक करने के बाद ऊपर फिर ऑल एक्टिविटी पर क्लिक करें। यहाँ पे नीचे आ रहा फ्रॉम tiktok, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे अकाउंट अपडेट्स का ऑप्शन आ रहा है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। और इसका एक जहां पर आपको लास्ट मैसेज आया है ना पोस्ट ब्लॉक वाला, जिस तरह मुझे लास्ट मैसेज आया है पोस्ट ब्लॉक वाला, ये वाला, यहां से नीचे वाले सारे मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया। दो मेरे पास हो गए स्क्रीनशॉट। अब मैंने वापस आ जाना, वापस फिर से आना है। उसके बाद मैंने अपने प्रोफाइल पे चले जाना। प्रोफाइल पे जाने के बाद ऊपर आपको थ्री लाइंस नजर आ रही हैं, आपने यहाँ पर क्लिक करना है और सेटिंग प्राइवेसी में क्लिक करना है। उसके बाद आपने नीचे आपको रिपोर्ट का ऑप्शन आएगा, आपने रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक कर देना। रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, अब आपने कौन सी ऑप्शन सेलेक्ट करनी, कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करनी। आपके पास ऊपर राइट साइड पे देखो, ऊपर बिल्कुल एक निशान आ रहा है, यहां पर आपने क्लिक कर देना है। यहां पर क्लिक करने के बाद आपने यहां पर अपना फीडबैक देना है। तो फीडबैक के लिए फिर ऊपर यहां पर क्रिएट न्यू फीडबैक पर आपने क्लिक कर देना है। यहां पर क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज खुलेगा, वहां पर मैं आपको बताता हूं कि आपने लिखना क्या है। ये आ गया फीडबैक वगैरह। अब मैंने एक टेक्स्ट जो है कॉपी करके रखा हुआ है, लिख के रखा हुआ है, मैं उसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और मेरी एक न्यू वेबसाइट है, वो भी आपको नीचे नजर आ जाएगी, उस पर भी विजिट कीजिएगा, उस पर भी कमाल की वीडियोज़ है। ये सब मैंने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैं उसी पेज पे चला जाता हूँ जहाँ पे मैंने फीडबैक ओपन किया था। इसके बाद एक और मेथड भी बताऊंगा, वो भी ट्राई कीजिएगा, दोनों ही आपके काम के। यहाँ पर आपने इसको पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद जो आपने दो स्क्रीनशॉट लिए हैं वो पहले मैं आपको इसकी डिटेल्स बता दूं। ऊपर आपने हेलो Tiktok Team लिखना है, उसके बाद अपने रिलेटेड आपने जो भी लिखना है। मैं आपको ये समझा देता हूँ कि मैंने क्या लिखा है। मैंने Tiktok Team से ये लिखा हुआ है कि भाई लास्ट जो मंथ है मेरा, तीन मंथ में मेरी कोई वॉयलेशन नहीं है। हाँ, रोबोट ने एक दो वीडियोस डिलीट की थी जो अपील से वापस आ चुकी हैं। तो ये वगैरह मैंने लिखने के बाद thank you लिखा। Thank you लिखने के बाद मैंने अपना Tiktok User name, उसके बाद मैंने अपना A B C D one two three, यानी कि आप अपना यूज़र नेम लिख सकते हो। उसके बाद आपने अपनी Gmail लिखनी है। Gmail लिखने के बाद यहाँ पर आपने फ़ोटो पर चले जाना। फ़ोटो पर जाने के बाद जो आपने स्क्रीनशॉट लिए हैं, एक ये और एक ये, एक आपने पहले सेलेक्ट करके ओके कर देना। ओके करने के बाद आपने दूसरा भी इसी तरह फ़ोटोज़ में जाके सेलेक्ट करके, अपलोडिंग हो रही है, इस पर थोड़ा सा टाइम तो लगता है क्योंकि ये नेट का इशू होता है। तो ये मेरी अपलोड हो जाएगी, अपलोड हो गई। उसके बाद मैं दूसरी जो मेरी प्रोफाइल पिक्चर है उसको अपलोड करके मैं यहाँ से रिपोर्ट कर दूंगा। यहाँ से भी मेरा problem solve हो सकती है। इसके अलावा आपको मैं दूसरा मेथड बताता हूँ। दूसरा, आपने गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाना है और उसके बाद आपने यहाँ पर ऊपर आपने गूगल सर्च में आपने लिखना feedback at TikTok, F double E D feedback TikTok. मेरे पास पहले ऑलरेडी सर्च में मैंने ये सर्च किया, जो पहली मेरे पास ऑप्शन आ रही मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने अपना ईमेल एड्रेस और उसके बाद यूज़र नेम और इसके बाद मैंने अपना टॉपिक सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो वहाँ पर आपने टेक्स्ट लिखा था वही टेक्स्ट लिखना है और यहाँ पर जो आपने वो स्क्रीनशॉट लगाए थे वहाँ पर दो, वो यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा के बाद इन दोनों ऑप्शंस पर आपने क्लिक करने के बाद सबमिट कर देना। यहाँ से आपको आपके Gmail पे मैसेज आ जाएगा कि आपके अकाउंट का ये प्रॉब्लम है, आप इसको ये करें या ये करें। और आपको एक और बात बता दूं, जो भी आपने आज तक अपनी वीडियोस लगाई, अगर आपकी वीडियोस रिमूव हो चुकी हैं तो उनको फ़ौरन से डिलीट कर दें, उनको प्राइवेट वगैरह में रखने का कोई ज़रूरत नहीं। और जो आपको लगता है कि आपकी वीडियो कोई भी वॉयलेशन में है तो एक बात याद रखिएगा भाई, उन वीडियोस को डिलीट करें, चाहे आपके मिलियन में लाइक हैं। प्राइवेट कभी भी ना करें, प्राइवेट को भी Tiktok देख रहा होता है तो उससे भी आपकी दोबारा से आपके चांस हो सकते हैं आपका ये मसला होने में। हाँ, जब आपका अकाउंट ठीक हो जाएगा, तीन दिन में ये ठीक हो जाएगा, उसके बाद आपने कोई भी वॉयलेशन नहीं करनी पूरे तीन महीने के लिए, चाहे आप वीडियोस कम लगाएं वो कोई मसला नहीं है, लेकिन आपने वॉयलेशन नहीं करनी, आपका अकाउंट इंशाल्लाह बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। खुश रहें, खुश रखें, दुआ में याद रखें। ऊपर स्क्रीन पे आप एक, एक दो वीडियोस लगा नज़र आ रही होंगी, Tiktok for you trick और इसके अलावा Tiktok की सेटिंग की वीडियो, ये भी ज़रूर देखिएगा, आपके बहुत काम आने वाली वीडियो। अल्लाह हाफिज़।